देश बरके किसान भाईयों अभी अभी सूचना मिली है कि गाजी पर बॉर्डर पे जो हमारे यूपी के किसान भाई वहाँ पे धरना लगा कर बैठे हुए है उन सभी को खदेडने के लिए वहाँ से उनका धरना चकवाने के लिए पुलीस फोरस और अपने RSS के कुछ लोगों के द्वारा सरकार का ये प्रयास किया जा रहा है कि उनका धरना उठवाया जाए इसके लिए मैं सभी देशवासियों को जो किसान भाई हैं कहीं पे भी बैठे हैं सभी को ये अपील करूँगा कि अब घर बैठने का समय नहीं है अब मैदान में उतरने का समय है अगर जमीन बचानी है तो वापस आएं जमीन बचाने के लिए इन मोर्चों में आएं और मैं ये भी कहना चाहता हूँ यहां से सिंगू बाडर से कि जो सरकार ये प्रियास कर रही है अगर वहाँ पे हमारे जो किसान भाई बैठे हैं ये मत सोचे सरकार के वहाँ पे वहाँ पे जो हम लोगों ने सरकार ने जो चाल चल ली थी हमारे साथ हमें खदेडने की हमें में बटने बटने की कि वो इस चाल में सफल हो जाएगी हम पंजाब के किसान यूपी के किसान हर्याना मद परदेश अपना राजस्तान कैरला करनाटका जितने भी किसान इस मोर्चे में कहीं किसी भी तरीके से मिलकर ये अंदोलन कर रहे हैं हम सब एक हैं और एक होकर लड़े का पूरा पंजाब उन मेरे भाईयों के साथ खड़े हैं जिनके उपर ये बल प्रियोग करने का ये प्रयास कर रहे हैं सरकार सरकार को तुरंत इस अपनी कारवाई से पीशे हटना चाहिए और किसान कर क्या रहे हैं वहां पे कुछ नहीं कर रहे हैं वो अपनी मांग लेकर बैठे हुए हैं अगर सरकार उन से ये ऐसे धके से उनको वहां से उठाने का प्रयास करेगी तो पूरा देश उनके सानों के साथ खड़ा होगा दूसरी मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि जो पिछले दिनों में 26 तरीक को जो इस सरकार ने हमारे अंदोलन को खिंडाने के ल हमारे देश बर में इननों एक ऐसा मैसेज देने का यतन किया है कि ये जो अंदोलन है ये किसानी का अंदोलन नहीं है ये तो खालस्तानियों का अंदोलन है ये ऐसी वैसी बातें करने का यो प्रयास किया है मैं ये कलियर कर देना चाहता हूँ कि आज की जो यहां सद बावन रेली हुई है सबी लोग एक एक किसान के हाथ में तिरंगा लेकर लोग निकले हैं वो जो तिरंगा है उसके बारे में अगर बात की जाए जिस तिरंगे की ये हमारे सरकार बात कर रही है इनी की तिरंगे की अगर बात की जाए तो बीजे पी के आरासेस के अपने आफिस पे ये तिरंगे के ऊपर इनका अपना जंडा जूल रहा है इतना ये सिद्कार करते हैं तिरंगे का और मेरे हर्याना पंजाब और पाकिस्तान में जा चुके पंजाब के जो पाट जा चुका है कुछ हिमाचल में हमारा पाट जा चुका है दिली तक था हमारा ये पाट और ये त तिरंगा पंजाब और हर्याना जब एक होकर देश की अजादी के लिए लड़ रहे थे लाज और पंजाब और हर्याना के लोगों ने बनवे प्रतिशत कुर्बानिया दी है इस तिरंगे के लिए और ये इस तरंगे पे क्या हम पंजाब और हर्याना के लोग को इसी आँच आने देंगे नहीं आने देंगे भाईयो ऐसा मत सोचो किसी एक आदमी ने वो गटिया किसम के आदमी ने ऐसी गलती की है कि वहाँ पे जाकर उसने वो इनका RSS का पिला था जिसने वहाँ पे जाकर ऐसी गलती की है और उन लोगों की गलती से आप ऐसा क्यों कर रहे हो हम तो आपके बाई हैं यार आप आप हमें पहचान तो लो हम एक कठे होकर ये इन दोलन लड़ रहे हैं और अपने बच्चों की जिंदगी के लिए लड़ रहे हैं अपने बच्चों की जमीन बचाने के लिए लड़ रहे हैं इन लोगों का ये प्रयास था कि इन लोगों को किसी ना किसी तरीके से खंडाया जा सके इनकी ताक्त को बंटा जा सके अलग-अलग तरीके यूज किये नोगों ने लेकिन इनका कोई तरीका अब तक हम लोगों ने सब्लth नी होने दिया ते इन्होंने ये हरकत किया है वो जो तिरंगे के अपमान कीबात की जा रही ہے तिरंगा हिमारा है हिराने का है पूरे देश का है हम इसका सनमान करते हैं तिरंगे का इसके लिए इनकी किसी ऐसी वैसी बातों में मत आएं और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ फिर से हिराने के भाईयों को कि आईए वापस इधर आओ वापस अब हमारी हमारे बचों की प्रापटी हमारे बचों की जिंद्गी हमारे बचों की लाइफ पर आज आफ पड़ी आ है ये सरकार यही चाहती थी कि ये घरने कम जोर करें ऐसा ऐसा शड़ियंतर रचे और उनको जवरदोष्टी उठाया जा सके और ये आप इन्होंने करना शुरू कर दिया है और मैं फिर से ये कहूंगा कि वो जो हमारे वहाँ पे गाजीपुर पर भाई बैठे हैं पूरा पंजाब उनके साथ है अगर हम लोगों को हमारे उस भाई को रकेश्ट कैथ जी जो वहाँ पे बैठे हैं उन्होंने कस्म खा रखिया कि हम उतनी देर तक जल पानी नहीं लेंगे जब तक हमारे लोग नहीं आएंगे वहाँ से हमारे गाउं से पानी लाकर नहीं देंगे तो मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि हम पंजाब वाले अगर हमारे उस भाई को कुछ भी होता है तो हम भी अपनी जाने कुर्बान कर देंगे लेकिन उस भाई का बाल भी बांका नहीं होने देंगे ये हमारा हर्याना हमारा पंजाब, हमारी जूपी हमारा मदपरदेश, ये हम सब एक हैं हम इसके लिए लिए लड़ाई लड़ रहे हैं हमारे बच्चों की रोटी का सवाल है इसके लिए भाईयो जो भी हुआ है किसी तरीके का हुआ है सब भूल कर वो उन लोगों ने किया है यार हमने नहीं किया हम तो तिरंगे का सनमान करते हैं हम सब का तिरंगा है इसलिए मैं जो आपको एक बात और मुझे पता चला कि वो ज ऐसे बात कह दी है जिससे हमारे भाईयों की थोड़ा मन को ठेस पहुची है मैं उसके लिए भाईयो आप सबसे जितने हर्याने के लोग हैं जितने जाट भाई चारा है सबसे हम मैं मैं हमारे पूरे स्जुक्त किसान मोर्चा की और से पूरे चलते अंदोलन की और से मैं आप ये कह कराए हैं कि पंजाब हमारा बड़ा बाई है हम पंजाब के शोटे बाई है तो क्या आप अपने बड़े बाई को मौप नहीं करोगे प्लीज साथ दीजगे बच्चों की प्रापटी बचाएं जमीन बचाएं बाई हो सब एक होकर लड़ें ये मैं आपको प्रार्थना करता हूँ और हमारे उस बाई का समर्थन देना आप जो आज उनको जरूरत है हमारी हमारे यूपी वाले बाईयों को आज हमारी जरूरत है सबी की जरूरत है और घर बैठने का वकत नहीं है ये ये सब मैदान में उत्रें अब उनकी हल्प करने का वक्त है उनकी हल्प करें और हम एक होकर लड़ें ये RSS वाले हमारे अंदुलन को खराब करने का हर तरह का प्रयास करेंगे और हम सब को मुँ तोड जबाब देना होगा जैसे मैं बहुत खुश हुआ था जिस दिन आपने ये लोग जो ये बाते कर रहे थे S.Y.L. जैसी बाते कर रहे थे आप हर्याने के लोगों ने बहुत उस समय ये जिन्दा दिली दिखाई है और आपने तो हमें लाए हैं आप हम पंजाब से नहीं आ सकते थे अगर आप हमार दूरता है आपकी इसलिए मैं फिर से आपको ये रिक्वेस्ट करता हूँ एक जो ठोकर लड़ने का समय है भाईयो एकता बनाएं और सब बातों को भूल कर एक होकर आएं इनकी चालों में माता हैं धन्यवाद दोस्तो नमस्कार सर्फरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना वाजुए कातल में है जाद है आपको ये बातें जाद रखनी होंगी हम वही हैं शहीद आजम बग्सिंग के वारस हम वही हैं जन्होंने इस तरंगे की आन बान के लिए अपने परवारों की हरती दी हम कैसे इस तरंगे का अपमान कर सकते हैं भूल कर भी ये बात अपने मन में मत लाइएगा कि हम इस तरंगे के खिलाफ इस देश के खिलाफ जा सकते हैं लेकिन कुछ लोग ऐसी बातें बोल रहे हैं जन्होंने किया उनके खिलाफ कारबाई हो रही है होनी चाहिए लेकिन सभी भाई चारे को हम अपनी जमीन बचाने के लिए बड़ा अंदोलन लड़ रहे और वो ल हम जमीर बचाना चाहते हैं वो हमें बेचना चाहते हैं मजदूर बनाना चाहते हैं लेकिन ऐसा नहीं होगा हम अड़े हुए हैं और आपको बिंती करते हैं बड़े बाई होने के नाते कि जो हुआ उसके लिए लीडर साहिबान ने अपना जो भी बख्ष रखा वो सामने है लेकिन एक बात आज हम अलग हुए तो हमारे लिए कुछ भी नहीं बचे गा आईए हम एक जो टोकर गाजी पुर बाॉडर पर जो दमन हो रहा है जो दमन हो रहा है उसके खिलाफ हम आगे आएं इस देश के जो हमारे परदान मंतरी जी है अमिद शाजी है जिनोंने सोच रखा है कि इस देश को गुलाम बनाना है सोचिए मैं बोल रहा हूं कि हमारे देश को गुलाम बनाने का उनोंने सोच रखा है आप गुलाम होना चाहते हैं आप उस मिट्टी को जिसको हम मां बोलते हैं मैं देश वास्थियों को अपील करना चाहते हूं जिसको हम मां बोलते हैं उसको उन्होंने दूसरों के सामने बेचने का देने का उन्होंने मन बना लिया है आप चाहते हैं कि वो माँ गुलाम हो नहीं हम होने नहीं देंगे और अब उन्होंने जो दमन करना शुरू कर दिया है मेरे को मालुम है हर्याने के बाई, राजस्थान के बाई, जुपी के बाई और आस पास दिल्ली के बाई जो हैं वो अभी बात सुन रहे हैं जो देखिए, अभी नहीं तो कभी नहीं अभी आना होगा अपने बाईयों की खातर उस मिट्टी की खातर जिसको आपने बचाया अंग्रेजियों से इस इन काले अंग्रेजियों से बचाना होगा अगर अभी नहीं आए तो वो उसको बेच देंगे, गुलाम बना देंगे और उनके साथ खड़े हूए, बावुकता का समा है हम बड़ी बावुकता से आपको अपील कर रहे हैं अगर अभी नहीं तो कभी नहीं हर्याने वाले वायो आप पास में हो दिल्ली वाले वायो आप बिलकुल वोसी जगे पर हो और जतनी जल्दी हो सकता है आप वहां पर पहुंचिए और उनको करड़ा जबाब दीजिए उनको बताईए कि आपकी जो चाले हैं वो कामजाब नहीं होने देंगे आपकी जो बांटने वाली बात इस देश को धर्मों के नाम पर बांटने वाली बात हम कामजाब नहीं होने देंगे हम इस देश को गुलाम नहीं होने देंगे किसी भी कीमत पर नहीं होने देंगे चाहे हमें अपनी जानों की अहुती देनी पड़े हम बग्ट सिंग, शहीद, उदम सिंग, करतार सिंग, स्रावा के वारस है हमें तो खड़े होना पड़ेगा और आप उनी के वारस हो जिनकी बात मैं कर रहा हूँ आप भी आईए इस देश को बचाईए इस देश के सविधान को बचाईए इस देश के बच्चों के विश्च को बचाईए और आज हमें हर हालत में अभी जो सुन रहे हैं अभी, मैं फिर बोल रहा हूँ जो अभी सुन रहे हैं उनको हर हालत में, गाजी पर बाॉडर पर आप देखिए, वहां पर कैसा दमन हो रहा है अभी ने पहुंचेंगे तब आपको समय माफ नहीं करेगा और हर हालत में आप आईए और आप इस देश में हो रहे दमन के खिलाफ एक जुट होईए इस देश को बचाना है, इस देश की मिटी को बचाना है जैहन बहुत ही आदरनीय देश बासियो यूपी के गाजीपुर पर जो एक गुंडागर्दी करने की कोशिश यूपी की सरकार की और से हो रही है उसने एक बार फिर इस दमन करी सरकार की यो नियत और नीती है वो सब के सामने लादी है और इस अंदोलन को बदनाम करने के लिए जो पहले डलेवाल जी ने और अमर जी जी ने बोला उस नीती को सबी लोग जान चुके हैं कि लाल किले पर जो कुछ हुआ कैसे एक प्लानिंग के तहत किया गया और उसके नाम पर जो बीजे पी की साथ साल से नीती रही है किसी को भी देश्टरूई कह देना किसी को भी राश्टर ब्रोधी कह देना और उस अंदोलन को कुछल देना यह साथ साल का वो पिछले समय से करते आए हैं और वही तेजर्बा फिर बदहराने की कोशिश कर रहे हैं लाल किले की प्लानिंग की पूरे नेरेटिव को चेंज करने की कोशिश की और वो नेरेटिव चेंज करने की कोशिश के तहत ही एक महौल अपने गोदी मीडिया की तरफ से बनवाया और अब वो अपना अगला स्टेप लेने जा रहे हैं आज वो गाजीपुर से शुरू करना चाहते हैं ये गाजीपुर पाद बात रुकेगी नहीं ये सिंगू भी आएगी ये टिक्री भी आएगी ये पलवल भी ये शाजहाँपुर भी ये सभी तरफ फैलेगी इसलिए इस बात को इसी जगा पर सक्ती से रोक देना होगा लोग चल पड़े हैं तो सभी से बिंती है कि जितने भी निजदीख हैं लोग जल्दी से जल्दी हमारे भाई, हमारी बहने, हमारी मताएं, हमारे बजुर्ग, हमारे युवा सभी लोग बड़ी गिंती में गाजी पर पहुंच गे और इसका डटमा वरोद कीजिए, और अगली बात, इस लड़ाई को बचाना इसलिए जरूरी है के साथ साल में इस सरकार ने जतनी जन वरोदी नीतिगां लाईी, कभी नोट बंदी, कभी जी एस्टी, कभी गौरक्षा के नाम पर लोगों को लड़ाना, कभी लवजहाद के नाम पर, कभी रष्टर्वाद के नाम पर, अलग अलग तरसी लोगों के खलाफ इतनी साशे की इतनी जनवरोदी नीतिया लाए और उसके खलाफ अगर कोई उन्दोलन हुआ तो उसे कुछल दिया गया ये साथ साल में पहला ऐसा उन्दोलन है जिसने देश के लोगों को एक अमीद दी है कि इस जाबर सरकार को पीशे दकेला जा सकता है सो जे सर्फ एक कसानी कमूमेंट नहीं जे जन अंदोलन है और एक अमीद है इस देश के लोगों के लिए एक नए सवेरे की अमीद है इसलिए हम उस सवेरे पर अंधेरे को भारी नहीं पढ़ना देना चाते है इसलिए वो अंधेरा गाजी पर परशाने की कोशिश कर रहा है लेकन आप जुट जाएए जुगनू बनकर और पहुँचिए उस तरफ तांके हम सरकार की उस दमनकारी नीती को वही पर रोक दे शाम को चार बजे उन्होंने तक अल्टी मिटम दिया था अभी तक लोग डटे हुए हैं उसका एक कारन ये भी है कि वहाँ लोग डट गए हमारे जो किसान नेता है वो डट गए और आज ही सिंगु और टिक्री पर बहुत बड़े मार्च किये लोगोंने बहुत बड़े मार्च किये हैं लोग फिर ताक्त हासल कर रहे हैं हम ताक्तवर थे, लोग ताक्तवर थे, लेकन उन्हों ने एक मनोव ग्यानक तोर पर लोगों को डाउन करने की कोशिश की, कि इन लोगों ने बहुत गल्त काम कर दिया, लेकन आप लोगों को कितना समा गुम्रा कर सकती हो, थोड़ा समा, लंबा समा, लेकन हमेशा के लिए न कर सकती और ये नुलन इतना बड़ा है कि कुछ समय के अंदर अंदर ही लोग साब कोई समझ रहे हैं और लोग समझ चुके हैं कि लाल किले की प्लानिंग गुर्दासपुर से इनके बीजेपी के एमपी सनी डियॉल और उसके बहुत खास दीपसिदू और कुछ और लोगों ने मिलकर की और उसकी तस्वीरें जो बहुत सारे नैशनल टीवी उन पर नशर हो चुकी हैं कि कैसे वो सारा कुछ करवाया गया तो उस बास से हमको बाहर आना पड़ेगा सरकार की नियुत को समझना होगा और जो जे दमनकारी नीती उसके खलाफ हमें डट कर मैदान में अभी से ये मत सुच गे कि अब अंधीरा है अगर आप इसे अंधेरा समझ गए तो फिर जो अंधेरा जोगी और मोदी सरकार लाना चाहती है उसके बाद कभी सवेरा नहीं होगा इसलिए आईए घरों से निकलिए और डटिये मदान में हम जीत कर जाएंगे देश को किसान को देश के जवान को और देश के लोगों को जिनकी रोजी रोटी को जे कार्परिट को देना चाते हैं जमीन को कार्परिट को देना चाते हैं देश का जाल जंगल जमीन सब कुछ बेज देना चाते हैं उसके खलाफ आई ये डटगे वाई गुरुजी का खाल सा सिरी वाई गुरुजी की फते ए जो शब्भी जन्वरी नू प्री प्लैन गौर्मेंट दी मोधी सरकार ने जो पूरे देश दे कसाना नू जानन दोलन नू कसाना दे जो अंदोलन लगा तार पूरे सिखरां दे नू जो बडी टा आलान दी अपन कुस प्री प्लैन सादे ब्राबर तड़े, जो लगातार कई मोर्चे दिए, जो शंबू दू चलके मोर्चे दिए गौई कर रहे सी, उसनु प्री प्लैन सादे मोर्चे बठालके, एय यांसियां दे बंदेया नू, इना ने साड़ियां हर इत्थे दी जो अपडेट हुंदी सी उसनों डौन कारंदी खातर ए लोक इत्थे मोर्चे दे विच डटे रहे ओ अज पूरे देश विच पूरे वाल्ड विच सब दे समने है उस इनसान दा असी नाम भी लेना अपनी जवानतों ए चंगा नी समझांगे क्योंके उस बंदे ने साड़े अंदोलन दी पेठविच शुरा मारया जो आज एक गंदा पूरसदा जो मोदी सरकार ने जो गाजी पर वाड़ रते साड़े कसाना ना अठान दी जो एक उत्थे दे लोकल है मेले ने डकैस साब ना आके उत्थे दी जानता नू ठालन दी को जूपी दे मन्ने पर मन्ने कसान लीड रहान ते संजुक्त मोर्चे दे भी पाठ हान पर किते ना किते उना ने पाबक होके जो एक गल कहिया परी मैं उन्ना चेर नहीं हुटूंगा जा उन्ना चेर पाणी दा को टनी पहूंगा जब तक मेरे पेंड़तों पाणी नहीं जाने यां पर किते ए गल सानू भी कसान लीड रहानू जो खास असी पंजाब दे थे चार आगू बैठे यां किते सानू ए भी गल कहनी ना पर वे सो एक किसे चंगे शेर ने शेर लिखेया जेडिया लडाईया अपने हका लई हूंदिया उना ले सनेहे नी पर जे जान दे जिना वेच अनख हूंदिया ओ आप आदे हन इस करके मैं कसान भी रहानू ए बेंती करदा जो साड़े पंजाब दे हरे आने दे जो इत्थों आगू ए कसान जो साड़ी इस परेड वेच छामल नी हो सके उस दी असी जित्थे आगू माभी भी मंग देया और उना कसान ना हुए बेंती कर देया पे नराश होन दी लोडनी जो एक गोदी मीडिया जो मीडिया सरकार दा एक दलाल बांड चुकिया जो गल्ट फेमिया इस साड़ा नेट बंद करके पंजाब विक्चों वाल्ड विक्चों हो देश बदेश्टो सानू फूना देया पे इत्थे की हो कि ते स्टेज पटती कि ते कोश हो गया ये सब गल्ला गल्त ने फेक ने किसे भी सरकार दे चैनल ते प्रोसा करन दी गल नहीं है गी जो साड़ा कसान एक ता मोर्चे दा जो आईटी सेल चैनल आ एदी गल्त ते बद तो बद शेर करो एते ते आन देओ जो गल्त हो फाइन ज जान दी या ओ सची गल होगी क्योंके बड़ा मीडिया जो साड़े पंजाब नू ए दखा रहा रहा ओ फ्लाने जी बाटर चक हो गया इदना दी कोई गल नहीं आसी डटे होएं या और डटे ही रहांगे एक खेती कनून तिन्ने राद कराने या और कराके ही जामागे जाता कर एक कनून नी बापस होंदे असी अपने पिंडा नू नहीं बापस होंगे जो हर्याने और पंजाब दे पाई चारे वेचे सरकार ने फोट पान दी कोशिच कीती या ओदे एक सदबा अबना जो रैली होई या सब तो बद कसान उसे वेचे चंड़ा देश दा जो साड़ तरंगा या सनमान चेन ओनू लेके कसान आगू और हर्याने दे कसान से गे सो असी हर्याने दे कसान नू बेंती कर देए जो होन सोन रहे या एस वेले सोन रहे या होने जाके गाजी पर बाड़ते डटो जो पंजाब दे साठे कसान ने ओ सवेर नू चाले पाओ जो टिकरी बाड़ते लगदे या टिक्री बाड़ते आओ जो सिंगू बाड़ते आ सकते इत्थे आओ ते बाद तो बाद सांख्या गाजी पर बाड़ते पहुंचो ते इनना ही कहनदा होया मैं पंजाब नू हरे आणे नू ते पूरे देश दे कसान नू ए बेंती कार देया पूरे जोकत कसान मोर्चे बलों ए बेला हुन का रांच बैठन दा नहीं आपने हकां लेई लड़ना या और आपने हाक लेगे जाना या जितांगे जरूर जारी जांग रखे ओ तानवाजी वाई गुर जी का खाल सा वाई गुर जी की फाते